नमस्कार, मैं अब्दुल करीम स्वागत करता हूं आप सभी का prime tv पर। गांवों की क्या स्थिति है ये किसी से छुपी नहीं है। सभी जानते हैं कि यहां भ्रष्टाचार अपने चरम पर है। हम लगातार अपने संवाददाताओं के द्वारा ऐसे ही गांवों को चिन्हित कर रहे हैं जहां विकास के नाम पर सिर्फ मजाक किया गया है। इसी क्रम में हमारे बाराबंकी के संवाददाता ने अपने जिले के एक गांवों का निरीक्षण किया। तो चलिए दिखाते हैं कि यहाँ के एक गांवों से क्या तस्वीर निकलकर सामने आई है।
ग्राम Panchayat chunav की कवरेज लगातार जारी है। आज हम बाराबंकी जिले के देवा ब्लॉक के केसरवा गांव में पहुंचे हैं और केसरवा गांव के अंदर पहुंच के वहां का हाल जानेंगे और देखेंगे कि पाँच साल के अंदर प्रधान जी ने क्या-क्या काम किए हैं, गांव के अंदर कितना विकास हुआ है, गांव कितना आगे बढ़ा है। गांव के अंदर हम पहुंच चुके हैं और गांव के अंदर पहुंचने के बाद ये तस्वीर हम आपको दिखाना चाहेंगे। ये तस्वीर आप देख सकते हैं जो ये दर्शाती है कि गांव के अंदर कोई भी साफ सफाई की व्यवस्था नहीं की गई है। जो नालियां हैं वो भरी हुई हैं और यहाँ पर लोगों से हम बात करेंगे कि जो सफाई कर्मचारी हैं वो आते हैं नहीं आते हैं और सफाई क्यों नहीं होती। क्या नाम है आपका और किस गांव के रहने वाले हैं?
केसरवा गाँव के रहने वाले हैं भाई इमरान।
नाम क्या है आपका? ये नालियाँ भरी हुई हैं, क्या सफाई कर्मचारी नहीं आता है क्या यहाँ?
नहीं आता है।
क्यों नहीं आता है?
अब प्रधान ही इसमें गलती है, प्रधान भेजते ही नहीं।
नहीं भेजते। प्रधान जी से आप लोगों ने शिकायत वगैरह की?
नहीं। बहुत बार की।
अच्छा, तो
वो कुछ सुन ही नहीं रहते।
नहीं सुन रहे हैं।
नहीं।
तो ग्रामीणों का साफ तौर पर कहना है कि जो प्रधान है वो, वो सफाई कर्मचारियों को भेजते नहीं हैं और ना ही इनकी समस्याओं का कोई समाधान करते हैं। पाँच साल के अंदर प्रधान ने कितना काम किया है और क्या किन किन योजनाओं का लाभ ग्रामीणों से मिला है, ग्रामीण इकट्ठा है, हम उनसे जानेंगे कि इन पाँच साल में प्रधान ने क्या क्या काम किया है और गांव को कितना आगे बढ़ाया। क्या नाम है चाचा आपका और कहाँ के रहने वाले हैं?
हमें मेरा चौकी हसन केसरवा।
कहाँ के रहने वाले हैं? क्या समस्या है गांव के अंदर? कुछ विकास हुआ पाँच साल में?
नहीं नहीं हुआ।
हाँ, क्या आपकी समस्या क्या है?
हमका लैट्रिन नहीं मिली और ना पैसा कहीं देवा ना मांगे पैसा नहीं दी।
हाँ, अच्छा, ना शौचालय मिला ना शौचालय का पैसा आया अकाउंट में।
हाँ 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 नहीं नहीं आवा।
वो तो अकाउंट में आना था पैसा, पैसा अकाउंट में आना था, नहीं आवा।
हाँ हाँ हाँ।
लिस्ट में नाम था आपका? नाम था तो पैसा कहाँ गया?
अब पता नहीं
हाँ, अच्छा, नाम लिख गया लेकिन शौचालय नहीं मिला।
नाम लिख गया है। हाँ हाँ।
और, और भी लोगों से हम बात करेंगे मनरेगा के तहत किन किन लोगों को काम मिला है और क्या क्या काम हुआ है। क्या नाम है आपका?
हमारा हसन बाबू
हाँ, मनरेगा के तहत काम मिला आपको?
नहीं मिला। कार्ड था जो पुराना जॉब कार्ड वो भी कट गया।
जॉब का? हाँ हाँ, कट गया।
हाँ जो बने हैं तो नए बने हुए हैं पुराने वाले सब कट गए।
हाँ, तो आपका भी उसमें कटवा दिया गया। कट गया या कट कटवा दिया गया?
हाँ कटवा दिया गया होएगा।
ऐसा क्यों?
जब कोई काम नहीं मिला है तो का कटवा दिया गया?
हाँ, नहीं तो आपने प्रधान से मिले, प्रधान से आपने कहा कुछ?
नहीं, हमने नहीं कुछ कहा।
ऐसा क्यों? प्रधान के पास जाना चाहिए, आप जनता के प्रतिनिधि है, प्रधान जनता उसको चुनती है, आपको जाना चाहिए ना।
प्रधान जब कोई काम नहीं कर प्रधान जब जब कोई काम नहीं करता तो प्रधान पद क्या जाने।
अच्छा,
मजदूरी कर रहे हैं, हमने खा रहे हैं, खेती कर रहे हैं।
प्रधान प्रधान कोई काम नहीं करता।
नहीं,
और क्या क्या विकास हुआ आपको? प्रधानमंत्री आवास योजना या और को?
कुछ नहीं, ना हमारी ना हमारी लेटरीन दी नहीं कुछ, हमने अपनी बनवाई है खुद मजदूरी करके पैसे से।
हाँ हाँ, नहीं मिला किसी योजना का आपको लाभ नहीं मिला है।
नहीं, कुछ नहीं, कोई लाभ नहीं मिला। जो मोदी देते थे वो भी नहीं मिला।
और भी लोग हैं, हम उनसे जानेंगे गांव का हाल। हालांकि यहाँ पर ज़्यादातर लोगों को यही कहना है कि ना तो शौचालय मिले हैं और ना तो मनरेगा के तहत कोई भी काम मिला है। भाई साहब हैं, हम इनसे भी जानेंगे। क्या नाम है भाई साहब आपका?
मेरा नाम ज़ुल्फ़िकार अली है।
जी, कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं केसरवा।
क्या विकास कार्य हुए हैं पाँच साल में?
विकास कार्य कोई हुए ही नहीं तो इसके बारे में क्या बताया जाए।
जी, गांव के अंदर जो ये रोडें और सड़कें दिख रही हैं ये, अच्छा, इन पाँच सालों में प्रधान ने कुछ नहीं किया?
ये सब बहुत पहले बनी थी, दस साल पहले। हाँ, इस इस पाँच साल में हमारे मोहल्ले में फ़िलहाल कोई काम नया नहीं हुआ है।
अच्छा, कोई काम नहीं है।
किसी तरह कोई नया काम नहीं।
और शौचालय वगैरह
शौचालय जिसके वो चाहे उसको अपना आ गया, बाकी लोगों के नहीं आए।
नहीं आए। और और भी हम लोगों से बात करेंगे। क्या काम हुआ है पाँच साल में?
ये कॉलोनी नहीं बताओ,
कोई कोई काम नहीं हुआ तो का बताए दें।
हाँ,
कॉलोनी
पाँच साल में कोई काम नहीं हुआ का बताए दें।
या कॉलोनी के बारे में बता दो।
कॉलोनी मिली?
कुछ नहीं कुछ कॉलोनी हियाँ जौन खंजा फूटा वो तक के सही नहीं हुआ वो डेढ़ लाख की कॉलोनी दे दे।
हाँ। अच्छा, प्रधान जी गांव के अंदर आते हैं, प्रधान बनने के बाद गांव में आए,
प्रधानी होने के बाद हम लोग की तरफ वो एको बार अबे नहीं किए।
वोट मांगने आते हैं?
वो तो आने आना उनका।
तो अब तो चुनाव करीब आ गया, शायद प्रधान जी आए आएंगे तो विकास।
हाँ बिल्कुल ही है। हाँ। कुछ नहीं ना हमारा काम हुआ ना हम आपको वोट देंगे, बात खत्म।
और भैया।
केस केसर केसरवा गांव पहुंचे थे और केसरवा गांव पहुंचने के बाद जो यहाँ का हाल है वो बेशक देखने वाला है। यहाँ पर कोई भी काम नहीं हुए। ग्रामीणों के अनुसार यहाँ पर पाँच साल के अंदर कोई भी काम नहीं हुए हैं।
हमारा फूल मियाँ नाम है।
अच्छा, कहाँ के रहने वाले हैं?
केसरवा के।
क्या समस्या है? शौचालय मिला आपको?
ना शौचालय मिला ना कोई शौचालय मिला है तो अपने पास से बनवा रहन तो छः हज़ार पैसा मिला छः हज़ार आजो नहीं मिला।
हाँ, नहीं मिला है।
हाँ कहे मर गवा सब।
अच्छा, पैसा अकाउंट में आया था?
पैसा अकाउंट में नहीं आवर है हमका लायक प्रधान अपने हाथ से देना है छः हज़ार।
अच्छा, तो पैसा तो शौचालय का अकाउंट में आना था।
ना अकाउंट ना अकाउंट कुछ नहीं कहूँ।
अच्छा, तो छः हज़ार रुपये के लिए और क्या कह रहे हैं?
अब कहा थे मर गवा हुआ से सरकार से पैसे नहीं मिला।
अच्छा, नहीं मिला है।
हाँ।
अच्छा, कहाँ के रहने वाले हैं?
मान सिंह, मुर्तज़ा नगर,
कौन प्रधान है आपके?
करण प्रधान जी।
क्या समस्या है? शौचालय मिला?
प्रधान से कोई समस्या नहीं है, सिर्फ हमें जो बनाने आए थे ठेकेदार से उनसे समस्या है कि जो लेटरिन बनाए हैं, अब हम लोग थे नहीं, मजदूरी करने गए थे, उतनी ही देर में हफ्ते खान में के अंदर ही अंदर इसको बना के दो तीन दिन में फिट कर दिए।
हाँ हाँ, क्या समस्या है? जी। हम्म, अच्छा,
अब आप ही देख लीजिए कैसा है सामने।
ये अकाउंट में पैसा आया था आपके या वहीं आया?
नहीं, वहीं आया था।
प्रधान ने बनवाया है।
प्रधान।
ठीक। स्वच्छ भारत मिशन के तहत लोगों को शौचालय मिलने थे और आप सामने तस्वीरों में देख सकते हैं शौचालय की स्थिति क्या है। और ये शौचालय तो खाली नाम के लिए बना दिया गया है, लेकिन इसमें कोई भी कार्य नहीं किया गया है। जिनका ये शौचालय हम उनसे बातचीत करेंगे। ये कब बना था शौचालय?
अरे अब ध्यान नहीं है।
अरे एक महीना, दो साल, छः महीने, तीन चार महीने पहले बना था कि।
अरे तीन चार महीना हो गई। हाँ।
और क्या इसमें समस्याएं क्या है?
इमा कुछ नहीं बना हुआ कोठरी बनी।
बस खाली इस दीवारें खड़ी कर दी गई और कुछ नहीं किया गया।
हाँ और कुछ नहीं बना। हाँ।
और गांव में क्या काम हुआ है?
गांव में काम कोई नहीं भे न मालूम कै प्रधान बदले गए रोड देख ली इसमें पर की।
हाँ।
न वह रोड न यह रोड।
हम्म।
आदमी गिरा चोटाया जाए प्रधान कोई काम नहीं करत है।
कोई काम नहीं करता।
कोई काम नहीं करत।
स्वच्छ भारत मिशन के तहत लोगों को शौचालय मिल, मिलने थे, गांव गांवों को स्वच्छ बन, बनाना था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक सपना था, लेकिन यहाँ पर जो सपने हैं उनको अधूरा जो अधूरा कर, करते हुए नजर आ रहे हैं। जो ग्राम gram pradhan है उनके द्वारा कोई भी काम नहीं किया जा रहा है। हमारे साथ एक पीड़िता मौजूद है जिनका शौचालय तो बना है लेकिन सिर्फ दीवारें ही खड़ी कर दी गई हैं, वो शौचालय किसी भी उपयोग में नहीं, जिसका यही कारण है लोग खेत में शौच को जाने के लिए मजबूर हैं। क्या नाम है आपका?
गुड़िया।
कहाँ के रहने वाली हैं?
मूर्तिजा नगर।
क्या समस्या है? शौचालय आपको मिला है कि?
शौचालय हमका मिला है खाली छत छत वो मिली है खाली दीवार दीवार और कुछ नहीं है।
अच्छा, कुछ नहीं है,
ना गड्ढा ना सीट ना छत कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है। कितने दिन हो गए बने?
इका बने हुए गए हैं सात आठ महीना।
अच्छा, अभी तक कोई काम नहीं किया। ये किसने बना?
कोई काम नहीं।
अकाउंट में पैसा आया था आपके?
अकाउंट में नहीं आया था।
अकाउंट में नहीं आया था।
हाँ।
तो आप देख सकते हैं जो शौचालय है उनकी स्थिति क्या है। शौचालय तो सिर्फ नाम मात्र के लिए बना दिए गए, सिर्फ कागजों में शौचालय दर्ज हो गया, लेकिन जो ज़मीनी हकीकत है वो कुछ और ही है।
साहब रास्ता वो गड़बड़ है आवा जाए के लिए पर चारी बूंदें गिर जाती है और हमको लोगन परेशानी बहुत।
प्रधान नहीं बनवाता है।
हाँ अब प्रधान कहाँ बताई प्रधान कहाँ बनवावत। अरे प्रधान से तो कहा जात रहा कि का सही करा दो तो कहा ला कि जब बजट आवे तब सही होए।
जब चुनाव होते हैं तो जो प्रधान होते हैं वो जनता के बीच आते हैं और जनता को लुभाने के लिए तरह-तरह के वादे करते हैं, लेकिन वहीं जब जनता उनको चुन लेती है तो फिर वो अपने क्षेत्र से गायब हो जाती हैं। यही हाल केसरवा गांव का है, जहां पर प्रधान सिर्फ वोट लेने आते हैं। गांव में जो विकास है वो कोसों दूर है, कहीं भी कोई विकास नहीं हुआ है। आप सड़कों की हालत देख सकते हैं, इससे देख के अंदाज़ा लगाया जा सकता है। गांव वालों का साफ तौर पे कहना है कि यहाँ पर जब बारिश होती है या चीज़ें होती हैं तो बड़ी समस्याएं हो जाती हैं। कई बार प्रधान से इसको लेकर गुहार भी लगाई गई, लेकिन ये रोड नहीं बनी। कैमरामैन अनुराग के साथ रेहान वारसी, बाराबंकी।